अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम कैसे अपने मोबाइल से चेक करेंगे कि मान लीजिए आप कतर से आ रहे हैं अपना इकामा कैंसिल करवा करके, तो आपको कैसे मालूम होगा कि आपका इकामा कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है। हम इस चीज़ को अपने मोबाइल के ज़रिए कैसे चेक करेंगे, इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। तो चलिए हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। आप इसी चीज़ को अपने मोबाइल पर भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं गूगल ओपन करता हूँ और लिखता हूँ एम ओ आई Qatar. Enter करने के बाद में जो आप लोगों को सबसे पहला लिंक नज़र आ रहा है कतर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने में इस तरह का पेज ओपन होगा। दोस्तों, इस चीज़ को मैं लैपटॉप के जरिए कर रहा हूं ताकि आप लोगों को स्क्रीन जो है बड़ा नजर आए, लेकिन सेम इसी चीज़ को आप लोग मोबाइल के अंदर में भी कर सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा नीचे आप स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पर आप लोगों को इंक्वायरी का जो है ऑप्शन नज़र आएगा। यहाँ पर अगर आप लोगों को इंक्वायरी का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यहाँ पर आप लोगों को जो है होम के बाद एम ओ आई सर्विस, इस पर जो है क्लिक करें। यहाँ पर आप लोगों को इंक्वायरी का ऑप्शन नज़र आ जाएगा, इस पर हम क्लिक करते हैं। इसके बाद आपके सामने में जो है इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं कि आप लोगों को बहुत सारा जो यहाँ पर सर्विस मिलेगी चेक करने के लिए। तो इसमें जो हम अपने Qatar ID को कैसे चेक करेंगे कि कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है, ये चेक करना दोस्तों इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आप जो है अगर अपना आईडी बिना कैंसिल किए हुए घर चले जाते हैं तो आपको दूसरा वीज़ा लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत प्रॉब्लम होता है। जब तक आपका Qatar ID system से कैंसिल नहीं होगा तब तक जो है आपका नया वीज़ा इशू नहीं होगा। तो यहाँ पर नीचे में आप लोगों को अदर इंक्वायरीज नज़र आ रहा होगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल डॉक्यूमेंट, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को दो तरह जो है ऑप्शन नज़र आ रहा है चेक करने के लिए। पहला जो है Qatar ID नंबर से कतर का जो आईडी नंबर इकामा नंबर है उसको हम एंटर करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं, और दूसरा है पासपोर्ट नंबर। आप पासपोर्ट नंबर के ज़रिए भी मालूम कर सकते हैं कि आपका इकामा कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर हम Qatar ID नंबर डालते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम एक Qatar ID नंबर डाल चुके हैं और उसके नीचे में आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बल्कि नीचे में जो यहाँ पर फाइव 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 ये है, इस कोड को डालने के बाद यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप जो है कतर पासपोर्ट के ज़रिए चेक करना चाहेंगे, जैसे यहाँ पर मैं पासपोर्ट नंबर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को जो है पासपोर्ट नंबर डालना पड़ेगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को नेशनलिटी भी सिलेक्ट करने के लिए आएगा कि ये जो है पासपोर्ट जो जिसका आप चेक कर रहे हैं ये कौन सी कंट्री का है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। लेकिन मैं यहाँ पर Qatar ID के ज़रिए चेक करने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं Qatar ID नंबर जो पहले डाला था उसको मैं फिर से पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर हमने पहले से ही कोड नंबर डाल दिया है। तो सर्च पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप लोगों को आईडी नंबर कैंसिल शो कर रहा होगा। अगर ये आईडी नंबर कैंसिल नहीं होगा तो इसके नीचे में आप लोगों को जो है कि यहाँ पर जो आप लोगों को रेड कलर में कैंसिल लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आईडी कार्ड कैंसिल्ड, ये आप लोगों को नज़र नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पर आप लोगों को नीचे में क्या नज़र आएगा, आपका आईडी का जो है वैलिडिटी कितना है, कब एक्सपायर हो रहा है वो आप लोगों को नज़र आएगा। इसी तरह आपका पासपोर्ट कब एक्सपायर हो रहा है ये नज़र आएगा। इसी के साथ साथ अगर आप कतर से बाहर चले जाते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को नज़र आएगा कि ये आदमी कतर से बाहर कब गया है, कौन सा डेट से कतर से बाहर है। तो ये जो है तीनों चीज़ आप लोगों को नज़र आएगा। इसी तरह अगर आपके नाम से जो है वहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस है तो वहाँ पर नीचे में आप लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस का एक्सपायरी डेट भी दिखाई पड़ेगा। तो ये चार चीज़ या ये कि तीन चीज़ अगर आप लोगों को नज़र पड़े तो इसका मतलब हुआ कि आपका Qatar ID cancel नहीं हुआ है। तो उसी हिसाब से आप कंपनी के अंदर में बात कर सकते हैं कि आपका आईडी अभी तक कैंसिल क्यों नहीं हुआ है। दोस्तों, इसी सेम तरीका से आप अपने इकामा को चेक भी कर सकते हैं कि आपका इकामा रिन्यू हुआ है या नहीं हुआ है। तो जैसे ही आपका इकामा रिन्यू हो जाएगा तो यहाँ पर आप लोगों को जो इकामा का जो नया डेट मिलेगा तो वो डेट नज़र आएगा। अगर आपका इकामा रिन्यूअल नहीं होगा तो आप लोगों को पुराना डेट ही नज़र आएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारी जानकारी मिली होगी। इस वीडियो को अपने सारे नए भाइयों के साथ में ज़रूर शेयर करें। हो सकता है कि पुराने लोगों को मालूम होगा, लेकिन आप में से अक्सर नए लोगों को मालूम नहीं होगा, तो ऐसे लोगों के साथ में वीडियो को ज़रूर शेयर करें। कतर के बारे में रोज़ाना इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए Gulf Xpert यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।